नवस्कार और आपते थें पलपल जिला भर में मादक पदार्थों के तस्करी के खिलाब चलाए जारे विशेस अभियान के तहट मेहतुपुन सुचना के अधार पर की गई कारवाई में बीदी रात को जिलाव सियाई पुलिस द्वारा एकार से 45 लाख रुपे के 450 गराम हिरोईन बरामत की गई है आरोपियों की पहचान कर ली गई है इस हिरोईन की किमत अंतराश के बाजार में 45 लाख रुपे बताई जा रही है आरोपियों से सप्लाइर के बारे में नाम पता मालूम करी संबन मेर रानिया थाना में मादक परदार्थ अधिनियम के तहट अभियोग दर्ज कर सप्लाइर की तला सुरू कर दी गई है पकड़े गए आरोपियों में से राजेश औरुप मुन्ना निवासी डवावाली के खिलाफ सहर में डवावाली में थाना में मादक परदार्थ अधिनियम के तहट छे अन्य अभियोग दर्ज है जबकि एक अभियोग थाना लंबी पंजाब में भी दर्ज है राजेश औरुप मुन्ना को पुलिस ने अदालत में पेश कर तीन दिन का रिमांड मंगा है रिमांड के दो के अंतरगत और अन्य जो लोग हैं उनकी पहचान कर उसके खिलाफ कारवाई की जाएगी अब देखें पर पुलिस के एक खास रिपोर्ट कि इती राथ को हमारे पास सूचना थी कि कोई तीन बंदे नशे नशा या कोई इस तरह का नशा लेकर और ओटू हैड़ से होते हुए डब राजस्तान की और जाएंगे सूचना मिलते ही C.I.A. इंचारज ने एक टीम का गठन किया और उसन को जाके वहां पर राउंड अप किया गया और जिन से साड़े 400 ग्राम हिरोईन मिली है जिसकी इंटरनेशनल मार्केट में कीमत लगबग 45 लाग रुपे है और वहां पर इनके जो तीन बंदे गरिफतार हुए उनमेंसे एक मुन्ना जैन है जो जिसके खिलाफ पहले भी छे मुकद में दर जहां और जो एक बड़ा तसकर है और इनका चार दिन कारिमान लिया गया है और आग्गे जो भी कारवाई होगी आपको बता दिया जाए हमारा पूरा जोर है हमारे C.I.A का पूरा जोर इसी चीज़ पर है कि जादा से जादा खासकर जो बड़े तसकर है उनको पकड़ा जाए और जो उनका सोर्स है वहां तक पहुंचके और इनका जो नेक्सिस को खितम किया जाए